जो हमारे बाई है दूसरे राज्यों से आके तलंगाने के विकास में काम कर रहे हैं हम आपको जैसा मैंने पहले बताया था हमारे बेटे हमारे तलंगाना राज्यों कास के प्रतिनीजी मानते हैं आप बेज़िकर से यहां काम कर सकते हैं यहां सारा काम खुल जा रहा है आपको करने के लिए पूरा काम मिल जाएगा हाउजिंग आक्टिविटी चलेगा रियल एस्टेट चलेगा काफी आउर काम भी चल पड़ेगा इंडस्टी भी चलेगा तो लेहाज़ आप अपना काम ढूंड सकते हैं जहां आप पहले से काम कर सकते हैं वहां आप आराम से अपना काम कर सकते हैं जो लोग जाने के लिए मन बना लिये हुए हैं आप लोग जा सकते हैं, कोई पाबंदी हम रोगेंगे नहीं, लेकिन एकदम लागों लोगों को हम नहीं बेज सकते हैं। मज़्य प्रदेश में हो, या किसी और राज में हो, बिहार में हो, जारकन में हो, तो वहाँ पे किस जिले में वो लोग जाएंगे, तो कि वहाँ के सरकार इनके जाने के प्रबंद करना चाहिए, वहाँ पे भी पब्रिक ट्रांस्पोर्ट नहीं है, इनके लिए स्पेशल प् पढ़ेगा अब यह लोग सरनली जाके उतर गए और बिहार जैसा राज है वाँके लोग बता रहे थे मांके सीएम साब और चीफ सेकर्टी बता रहे थे कहीं लाज लोग पहुंच रहे तो एकदम लाज लोग आ जाए तो उनको संभालना उनको मुश्किल हो जाएगा तो वो लोग भी एक सेडूर बना रहे अगर बाहर से लोग आ रहे तो किस प्रकार से उनको कौन से रायल्वे स्टेशन पर होतारा जाए किधर लिया जाए और जैसा safe लिए उनका गर पहुंच दिया जाए उनके गांप पहुंच दिया जाए इसके लिए time लगेगा तो इसलिए दूसरे राज्यों से जो तेलंगाने में काम करें बाही बंदुजन है कोई आपको गवराइट की जुरत नहीं है आप जाना चाहो तो हम बेज देंगे लेकिन ज़्याजातर रुकने का प्रैस कीजिए और इकटा सारे लोग इकटा जाएंगे यह संबव नहीं है आप लोग यह समझना चाहिए लागों में हजारों में हम नहीं बेज सकते अब आज एक ग्यारा ट्रेन हमने बेज रहे हैं आज देखिए बिहार के लिए पांच गाड़ी रवाना हो रहे जारकन के लिए एक गाड़ी हो रहे राजयस्तान के लिए एक ट्रेन जा रहे उत्तर प्रजिश के लिए दो ट्रेन जा रहे और मज्य प्रजिश के लिए दो ट्रेन जा रहे तो इस प्रकार से ग्यारा ट्रेन आज हैजरावास से रवाना हुए मैं चालिस ट्रेन बेजना चाह रहा था लेकिन उन राज्यों से भी हमारे को consent की जुरुत है इजायत लेना पड़ता है तो एक दम एक 10,000 गए वहां पर बस नहीं मिलेगा अब अपने गाउन नहीं पहुंच जाएंगे वहां भी दिक्कत हो जाएगा ये उल्टा उल्टा हो जाएगा तो इसलिए दीरे दीरे अब तक 13 ट्रेन पहले दो ट्रेन जा चुके हैं अब 13 ट्रेन जा रहे अब एक आईसी अच्छी बात ये है एक positive बात कि हमारे राज में पूरे rice mills में इतने भी rice के mills है बिहार के भाई काम करते हैं अब ही वो 22,000 लोग अना चाह रहे हैं बिहार से हम उसको लेने के लिए तैयर है जो गाड़ी बिहार जा रहा है वहाँ से rice mills में काम करने वाले लोग वापस में उसी गाड़ी में वापस हम लोग ला रहे है खल एक trip आ रहा है बिहार से जो खल गया था train काम के लिए आने वाले भी है हम लोग समझते हैं अभी तोड़ा आप पीडा उठा रहे हैं पीडा से गुजर रहे हैं लेहाज आप अपने गर जाना चाहते हैं तो एकदम हम भेजने ही पाएंगे आप registration कर वा लिजे हम आपको भेजने का प्रयाज दीरे दीरे करेंगे step by step करेंगे वो इस प्रकार का हमें वहाँ से मिलना पड़ता है उनका अनुमती लेके हम आपको भेजनेंगे ताकि आप सेव जा सकते और हमें पूरे जानकारी ये भी है कि आप वापस फिर से तलंगान राज में आएंगे आपको यहाँ खाना मिलता है पेट बरके हाथ बरके काम भी मिलता है हर चीज में मिलता है तो आप लोग कहीं नहीं जाएंगे फिर काम करने के लिए आएंगे तो इसलिए आप लोग को कोई गबराग्ट की जुरत नहीं है हम दिरे जिरे आपको बेचे जाएंगे लेहाज आप कोई फिकर करने के जुरत नहीं है आप रह सकते हैं अगर रहना चाहे कोई दिक्कत हो 100 को डायल कीजिए वहाँ के अधिकारी से मिलिए वहाँ के MLA से मिलिए हमारे मंतरी जी से मिलिजिए आपको पूरा हम कर सकते हैं अभी जो कर रहे हैं पंक्शन हाल्स में हम काम इंतिजाम कर रहे हैं हर लेहाज से कर रहे हैं आप जानते उस बात को उसी परकार से आपके साथ रवया होगा आपको गबरावाट ना करे परेशान ना हो कोई अच्छी चीज़ की जुरूरत नहीं है